200 वर्षों की गुलामी के बाद भारत जब आज़ाद हुआ तो उसने सोचा कि क्यों ना अपनी अर्थव्यवस्था पर एक नज़र डाली जाए। देखा जाए कि अब आगे हमें अपनी आर्थिक नीतियाँ कैसे बनानी है। भारत ने जब अपनी तत्कालीन अर्थव्यवस्था को जानना चाहा तो उसने पाया कि ब्रिटिश शासन की नीतियाँ वास्तव में ऐसी थी, हमेशा उसकी ये इच्छा बनी रही ब्रिटिश शासन की कि कैसे भारत का जो प्राकृतिक संसाधन है भारत के, जो भारत के कच्चे माल हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा निर्यात करके ब्रिटेन भेज दिया जाए और वहाँ पर जो कच्चे माल से उत्पादन हो रहा है उसको भारत में लाके बेचा जाए। यानी यहाँ का कच्चा माल वो वो ब्रिटेन ले गए और वहाँ के उत्पादित माल के लिए उन्होंने भारत में बाजार की तलाश की। अब ये सारी नीतियाँ कुछ ऐसी थी जिन्होंने भारत में हर क्षेत्र में काफ़ी बदलाव लाया, या कहा जाए तो चारों ओर जो परिणाम थे वो ऋणात्मक ही मिले। यहाँ पर भारत ने देखा कि चारों ओर गरीबी, अशिक्षा, निर्धनता, अज्ञानता, ऐसी बहुत सारी समस्याएँ सामने खड़ी थी। अगर हम कृषि की बात करें तो हमने देखा कि भारत की एक बहुत बड़ी जनसंख्या, यह कहा जाए तो लगभग 70% जनसंख्या कृषि पे निर्भर थी। यानी कि जो मूल साधन थे यहाँ पर, आय आजीविका का जो मूल साधन था वो कोई उद्योग, व्यापार या धंधे ना होकर सिर्फ और सिर्फ कृषि था। लेकिन कृषि की भी स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। ना तो बहुत अच्छी मशीनों का प्रयोग किया जाता था, ना बहुत अच्छे खाद थे, ना बीज थी। तो एक ऐसी स्थिति निर्मित हो गई कि कृषि को भी बहुत अच्छे से नहीं किया जा सका, भूख और अकाल वाली स्थिति निर्मित हो रही थी। दूसरा, जब अगर हम बात हस्तकला उद्योग या हथकरघा उद्योगों की करें तो ब्रिटिश शासन की समाप्ति तक लगभग वो सारे उद्योग भी पूरी तरीके से समाप्त हो चुके थे। राष्ट्रीय आय का आकलन जब किया गया कि क्या है वास्तव में आर्थिक स्थिति, तो ये पाया गया कि प्रति व्यक्ति आय जो थी वो बहुत निम्न थी। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि 1947-48 तक जो प्रति व्यक्ति आय थी वो कहीं 230 रुपए के लगभग ही ज्ञात हो पाई। अब अशिक्षा, अज्ञानता, गरीबी, ये सारी इतनी बड़ी समस्याएँ थी। साथ में जो सबसे बड़ी समस्या सामने दिख रही थी वो थी निरक्षरता।
निरक्षरता की अगर बात करें तो अधिकांश जनसंख्या जो थी भारत की वो निरक्षर थी। देखा जाए तो लगभग 18 से 19 प्रतिशत आबादी जो थी वही साक्षर थी और बाकी पूरी की पूरी आबादी निरक्षरता की श्रेणी में आ रही थी। महिलाओं की दशा तो यहाँ पर और खराब थी। महिलाओं की शिक्षा की अगर बात करें तो वो बहुत ही निम्न से निम्नतर स्तर पर थी। उद्योग धंधों के विकास पर जब नज़र डाली गई तो देखा गया कि जो वृहद पैमाने के उद्योग धंधे थे वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से समाप्त हो चुके थे। औद्योगिक इकाइयाँ बीमार पड़ी हुई थी। कहीं ना कहीं इसका यही कारण था कि ब्रिटिश सरकार जो है यहाँ के उद्योग धंधों को समाप्त करना चाहती थी। कच्चा माल क्योंकि पूरा का पूरा ब्रिटेन भेज दिया जाता था तो भारत में जो उद्योग थे उनको कच्चा माल मिल नहीं पाया और ऐसी स्थिति आई कि भारत के आज़ाद होते तक ये सारे उद्योग धंधे अपने आप या तो बीमार पड़े रह गए या बंद हो गए। अब जबकि भारत आज़ाद हो चुका था तो ये सारी समस्याएँ जो थी वो कहीं ना कहीं एक चुनौती बन के भारत के सामने आई। अब सब लोगों ने ये प्रयास करना चाहा कि जो पुराने समस्याएँ जो हैं, उद्योग से संबंधित हो, कृषि से संबंधित हो, निरक्षरता, जनसंख्या, गरीबी, इन सभी समस्याओं को किसी ना किसी तरीके से हल तो करना है। तो बात आई आर्थिक नियोजन की, यानी योजनाबद्ध तरीके से कुछ काम करने के बारे में सोचा गया। 20वीं शताब्दी में लगभग विश्व के सभी देशों के सामने इस तरह की समस्याएँ खड़ी थी। यहाँ पर सोवियत संघ ने कुछ ऐसी योजनाओं का निर्माण किया, यानी योजना की उत्पत्ति यहीं से हुई। उसने अपने देश के लिए कुछ ऐसी योजनाएँ बनाई जिनका अगर सुचारू क्रियान्वयन कर लिया जाए तो इन सभी समस्याओं से, इन चुनौतियों से बहुत आसानी से निपटा जा सकता था। 1928 में जब रूस ने इस तरह की चुनौतियों के लिए योजनाओं का निर्माण किया और वो सफल रही, तो सभी देशों ने इस तरह की योजनाओं को बनाकर अपने देश में जो उत्पन्न हुई चुनौतियाँ हैं उससे निपटने का प्रयास किया। भारत ने भी रूस से ऐसी ही योजनाओं के बारे में कुछ जानकारी लेकर अपनी योजनाओं का निर्माण किया। ये योजनाएँ आर्थिक नियोजन के नाम से जानी गई।
आर्थिक नियोजन क्या है, अगर हम इसके बारे में जानें तो हम देखते हैं कि ये दो शब्दों आर्थिक और नियोजन से मिलकर बना है। आर्थिक जैसे कि हमने पहले भी देखा है, अर्थ से संबंधित यानी धन से संबंधित, और नियोजन यानी कि योजनाबद्ध। तो जब हम धन से संबंधित क्रियाओं को योजनाबद्ध तरीके से करते हैं, पूर्व निर्धारित योजना बनाकर जब हम उस पूरी प्रक्रिया को चलाते हैं, तो वो पूरी प्रक्रिया आर्थिक नियोजन कहलाती है। यहाँ पर कुछ चीजें ऐसी हैं जो आर्थिक नियोजन के अंदर शामिल होनी जरूरी है। जैसे हम कह सकते हैं कि भावी नियोजन होता है। आर्थिक नियोजन जो होता है वो भविष्य के लिए वहाँ पर योजनाएं बनाई जाती हैं। ये जो आर्थिक नियोजन देश ने अपनाया ये सभी क्षेत्रों में था, चाहे वो कृषि के क्षेत्र में हो, चाहे उद्योग के क्षेत्र में हो या सेवा के क्षेत्र में, क्योंकि यहाँ पर जो चुनौतियाँ थी वो सभी क्षेत्रों में थी। इसलिए हमको जो अर्थ यानी कि धन को जो व्यय करना था, खर्च करना था, वो इन सभी क्षेत्रों में करना था। तो कृषि के लिए भी आर्थिक नियोजन अपनाया गया, उद्योगों के लिए भी आर्थिक नियोजन अपनाया गया और साथ में बहुत सारे सेवा क्षेत्र जैसे चिकित्सा, शिक्षा या परिवहन, इन सारे क्षेत्रों में सुधार लाने के लिए भी आर्थिक नियोजन की प्रक्रिया को अपनाया गया। अब क्योंकि ये एक योजनाबद्ध प्रक्रिया है, एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, तो आइए आर्थिक नियोजन क्या है इसे कुछ अर्थशास्त्रियों की परिभाषा के द्वारा और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
डॉल्टन के अनुसार आर्थिक नियोजन अपने विस्तृत अर्थ में विशाल साधनों के संरक्षक व्यक्तियों द्वारा निश्चित लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु आर्थिक क्रियाओं का इच्छित निर्देशन है। गुन्नार मिर्डल के शब्दों में आर्थिक नियोजन राष्ट्रीय सरकार की व्यूह रचना का एक कार्यक्रम है, जिसमें बाजार की शक्तियों के साथ-साथ सरकारी हस्तक्षेप द्वारा सामाजिक प्रक्रिया को ऊपर ले जाने के प्रयास किए जाते हैं। एच डी डिकिंसन के अनुसार आर्थिक नियोजन प्रमुख आर्थिक निर्णयों का निर्माण है, जिसमें संपूर्ण अर्थव्यवस्था में विस्तृत सर्वेक्षण के आधार पर एक निर्धारक सत्ता द्वारा सोच विचार कर यह निर्णय किया जाता है कि क्या एवं कितना उत्पादन किया जाएगा और उनका वितरण किसको होगा।
तो आपने देखा कि सभी अर्थशास्त्रियों का मानना है कि वास्तव में आर्थिक नियोजन जो है वो एक प्रक्रियाबद्ध कार्य है जो किसी पूर्व निश्चित उद्देश्य को पूरा करने के लिए योजनाबद्ध तरीके से की जाती है। अब अगर हम इसकी विशेषताओं की बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जैसे हमने पहले भी देखा कि इसके जो उद्देश्य है वो निश्चित होते हैं, यानी अलग-अलग क्षेत्रों के लिए अलग-अलग उद्देश्य होते हैं। समस्याओं को ध्यान में रखते हुए समय के आधार पर जो उद्देश्य है वो भी परिवर्तित होते रहते हैं।
तो हमने देखा कि इसकी सबसे पहली विशेषता ये है कि इसका जो उद्देश्य होता है वो निश्चित होता है। दूसरी अगर हम बात करें तो यहाँ पर प्रयास किया जाता है कि जो हमारे पास उपलब्ध साधन है उनका समुचित उपयोग हो सकते, अधिकतम उपयोग हो सक, सके या कह सकते हैं कि उनका सही दोहन हो सके। जो प्राकृतिक संसाधन है, खनिज पदार्थ है हमारे पास, ये सारी, इन सारी चीज़ों का उपयोग हम अपने उद्योग धंधों में कर सकें। तो यहाँ पर दो चीज़ें होंगी, एक तो लोगों को इससे श्रम मिलेगा और दूसरी बात जो हमारी बंद पड़ी इकाइयाँ हैं, जो हमारे बंद पड़े उद्योग हैं, वो सारे फिर से खुलेंगे, फिर से विकसित होंगे और लोगों को रोजगार भी मिलेगा। तो इसे भी आर्थिक नियोजन की विशेषता में शामिल किया गया। अब यहाँ पे ये भी निर्धारित किया गया इसकी तीसरी विशेषता के साथ कि आर्थिक नियोजन के अंतर्गत एक केंद्रीय नियोजन सत्ता होगी। तो कौन सी होगी वो केंद्रीय नियोजन सत्ता, किसके अधीन ये काम करेगा, इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए योजना आयोग का गठन किया गया। अब योजना आयोग एक ऐसा आयोग होगा जो विभिन्न प्रकार की योजनाएँ भारत में अलग-अलग क्षेत्रों में विकास के संबंध में जो योजनाएँ बनाई जाएँगी उसका निर्धारण योजना आयोग के जो अध्यक्ष होंगे उसके अंतर उन्हीं के द्वारा किया जाएगा। अब अगर हम बात करें इसकी विशेषताओं की, हम तो देखते हैं कि एक दीर्घकालीन प्रक्रिया है, यानी कि लंबे समय तक चलने वाली योजनाओं के लिए ये लंबे समय तक चलने वाले कार्य के लिए ये योजनाएँ बनाई जाती हैं। एक तो ये भी इसकी विशेषता हो सकती है कि इसमें समय जो है वो पूर्व में निश्चित होगा, पूर्व निश्चित होगा यानी पहले से ही डिसाइड कर दिया जाएगा कि ये जो योजनाएँ हैं वो पाँच वर्ष के लिए है, तीन वर्ष के लिए है, दो वर्ष के लिए है, क्या इनका समय होगा। यानी उन योजनाओं के अंतर्गत जिन लक्ष्यों की प्राप्ति की जानी है वो लगभग कितने समय में प्राप्त कर ली जाएगी, इसका भी ध्यान रखना होगा। अगली विशेषताएँ हम इसके देखें तो हम देखते हैं कि सार्वजनिक उपक्रम जो है, सरकारी उपक्रम जो है उनके अंतर्गत या उनके द्वारा जो कार्य किए जाएँगे केवल उन्हीं योजनाओं को योजना आयोग द्वारा बनाया जाएगा। उसके बाद एक महत्वपूर्ण विशेषता ये भी देखी गई इसमें कि यहाँ पर जो योजनाएँ बनाई जाएँगी उसमें ये भी प्रयास किया जाएगा कि आय का समुचित वितरण हो, यानी आय का विभाजन इस प्रकार ना हो कि जनसंख्या के एक थोड़े से हिस्से में के पास बहुत सारा धन हो और बाकी एक बड़ी बड़ा जो हिस्सा है वो गरीब रह जाए, गरीबी रेखा के नीचे रह जाए, तो ऐसी दशा निर्मित ना होने पाए, इसका भी ध्यान इन योजनाओं का निर्माण करते समय रखा गया।
अगली इसकी विशेषता की बात हम करें तो ये है नियंत्रण। किन किन चीजों पर नियंत्रण रखना होगा? उत्पादन के साथ हम जो फैक्टर्स देखते हैं यहाँ पर, उत्पादन के साथ साथ उत्पादन, उपभोग, वितरण, विनिमय और राजस्व का जो ये पूरा काम होता है, इन सभी चीजों पर सार्वजनिक नियंत्रण रखा जाएगा और उसके अनुसार ही योजनाओं का क्रियान्वयन किया जाएगा। एक इसकी महत्वपूर्ण विशेषता ये भी कह सकते हैं कि यहाँ पर जब योजनाओं का निर्माण किया जाएगा तो सबसे मुख्य जो इसकी विशेषता होगी, यानी कि सामाजिक लाभ को ध्यान में रखते हुए किया जाएगा कि प्रत्येक आय वर्ग, जो मध्यम वर्ग हो, चाहे निम्न वर्ग हो, चाहे उच्च वर्ग हो, सभी को इन योजनाओं का समुचित लाभ और बराबर बराबर लाभ प्राप्त हो सके। साथ में ये भी प्रयास किया गया कि इन योजनाओं का निर्माण इस प्रकार किया जाएगा, इस प्रकार इनका क्रियान्वयन किया जाएगा कि वर्ग संघर्ष ना होने पाए, यानी वर्ग संघर्ष की स्थिति से बचा जा सके, इसका भी प्रयास किया गया। तो ये सारी जो विशेषताएं हैं इनको लेते हुए, इनको शामिल इनको शामिल करते हुए आर्थिक नियोजन की पूरी प्रक्रिया को संचालित करने का प्रयास किया गया। अब देखते हैं कि ये जो योजनाएं थी ये क्यों बनाई गई, आर्थिक नियोजन क्यों किया गया। भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर हम बात करें तो इन योजनाओं का क्या महत्व रहा, क्या लाभ प्राप्त हुआ। तो इनकी अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि संविधान में जिन सिद्धांतों का उल्लेख किया गया था उसकी जो पूर्ति है वो इन योजनाओं के माध्यम से हो सकी। यानी कि संविधान में नीति निर्देशक तत्वों में भी ये बताया गया कि जो सरकार अपने जो नीतियां हैं उनको इस प्रकार से बनाएगी, इस प्रकार संचालित करेगी कि सभी को अपने जीविकोपार्जन करने की जो एक स्थिति है वो सभी को प्राप्त हो सके। यानी साधनों का उपयोग भी इस प्रकार से किया जाए कि देश में जो रह रही है जनसंख्या उन सभी को बराबर जो है उसका हिस्सा प्राप्त हो सके। अब इसका एक महत्व ये भी है कि इन प्रक्रियाओं के द्वारा, आर्थिक नियोजन के द्वारा देश में जो निर्धनता का कुचक्र था उसको समाप्त करने का प्रयास किया गया और काफी हद तक इसमें सफलता भी मिली। अगर हम विकसित देशों से तुलना करें तो हमने देखा कि आज़ादी के समय अगर हम उस स्थिति की बात करें तो हमारे देश के जो लोग थे वो कम कार्यकुशल थे, क्योंकि किसी भी प्रकार के प्रशिक्षण का उनको अभाव था। पहले भी हमने देखा कि अशिक्षा बहुत ज़्यादा थी, 18 से 19 परसेंट जो था वो शिक्षा का स्तर था। तो यहाँ पर जो हमारे देश के जो श्रमिक थे वो बहुत ज़्यादा एक तो कार्यकुशल भी नहीं थे, दूसरा पूंजी निर्माण की जो दर थी वो काफ़ी धीमी थी। अब जाहिर सी बात है कि उद्योग धंधे नहीं है, लोग अशिक्षित हैं, पूरी की पूरी आबादी सिर्फ कृषि पर निर्भर है और कृषि जो है वो प्रकृति पर निर्भर है, तो कहीं से भी ऐसा कोई साधन नहीं दिख रहा था जहां पर देश पूंजी निर्माण की बात कर सके। तो आर्थिक नियोजन के आने के बाद पूंजी निर्माण, क्योंकि उद्योग धंधों में सुधार आया, हर क्षेत्र में सुधार आने के साथ साथ पूंजी निर्माण की जो दिशा थी उसको भी गति प्राप्त हुई। इसी प्रकार हमने देखा कि साधनों, जो प्राकृतिक जो संसाधन है या खनिज भंडार है, जिनका कि समुचित उपयोग नहीं हो पा रहा था, धीरे-धीरे इन संसाधनों का समुचित उपयोग हो पाया, सही दोहन हो पाया और साथ में सभी देशवासियों को, यानी कि हर वर्ग के हर स्तर के लोगों को इनका लाभ मिल पाया। यानी यहाँ पर जो निर्धनता, गरीबी, अशिक्षा, अज्ञानता का कुचक्र था, उसको तोड़ने में जो आर्थिक नियोजन की जो प्रक्रियाएं थी वो कहीं ना कहीं सफल साबित हुई। अब अगर हम बात उपलब्ध संसाधनों के दोहन की करें तो हमने, हम देखते हैं कि प्राकृतिक जो संसाधन थे उनका दोहन नहीं हो पा रहा था, जो कि आर्थिक नियोजन के साथ की प्रक्रिया के बाद होने लगा। बेरोजगारी की अगर हम बात करें तो बेरोजगारी को दूर करने में भी ये सफल रहा, क्योंकि हमने देखा कि आर्थिक नियोजन के बाद जो देश में औद्योगिक धंधों की रुग्ण पड़ी इकाइयाँ थी, बंद उद्योग धंधे थे, वो कहीं ना कहीं फिर से जीवित हो गए। प्राकृतिक संसाधनों का या खनिज संसाधनों का जब हमने अच्छे से प्रयोग किया तो इससे लोगों को रोजगार तो मिला, साथ में उद्योग धंधे भी बहुत अच्छे से चलने लगे, तो यहाँ पे बेरोजगारी भी दूर हुई, लोगों की या देश की हम कहें तो आत्मनिर्भरता भी बढ़ी। अब पूंजी निर्माण की जो धीमी गति थी उसको भी कहीं ना कहीं बल मिला। एक जो सबसे महत्वपूर्ण समस्या थी जनसंख्या की, जनसंख्या जहां तीव्र गति से बढ़ रही थी वहां पर जब लोग शिक्षित हुए, उन्हें शिक्षा प्राप्त हुई, उनको ज्ञान प्राप्त हुआ, तो उन्हें ये भी समझ में आया कि बढ़ती हुई जनसंख्या को अगर नहीं रोका गया तो आने वाले समय में जो देश में उपलब्ध संसाधन है वो कहीं ना कहीं कम पड़ने लगेंगे और वापस जो लोगों का स्तर है वो नीचे चले जाएगा। तो बढ़ती हुई जनसंख्या की समस्या को भी यहाँ पर कंट्रोल किया जा सका। सार्वजनिक हितों की अगर हम बात करें तो बहुत सारे सार्वजनिक संस्थाओं की स्थापना भी इन नियोजन के अंतर्गत की गई, जिससे देश की सामान्य जनता को उनकी जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनको आसानी से उपलब्ध कराया जा सके। तो यहाँ पर भी आर्थिक नियोजन का अच्छा खासा महत्व देखने को मिला। साथ में आधारभूत संरचनाओं का निर्माण किया गया, जिसका लाभ सभी देशवासियों को बराबर मात्रा में प्राप्त हो सके।
अब यहाँ पर भारत ने भी देखा कि रूस में जिस प्रकार आर्थिक नियोजन करने के बाद वहाँ पर उन योजनाओं की सफलता हुई और उसे अपनाकर भारत ने भी आर्थिक नियोजन किया तो भारत के लिए भी ये जो योजनाएँ थी वो कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण साबित हुई और इसका काफ़ी अच्छा लाभ भारत में भी देखने को मिला। तो यहाँ से भारत में आर्थिक नियोजन की जो योजनाएँ जो बनाई गई, आर्थिक नियोजन की जो प्रक्रिया तय की गई, उसकी शुरुआत हुई। या हम कह सकते हैं कि योजनाओं के विकास के एक नए युग की शुरुआत हुई। अब अगर हम बात करें कि कैसे ये पूरी प्रक्रिया कैसे प्रारंभ हुई, तो हम देखते हैं कि सबसे पहले 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से भारत में आर्थिक नियोजन की शुरुआत की गई। वास्तव में इसकी आवश्यकता तो पहले से थी, क्योंकि हमने देखा कि प्रत्येक क्षेत्र में भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वो आज़ादी के बाद से ही बहुत पिछड़ी हुई थी। फिलहाल एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से जब आर्थिक नियोजन की शुरुआत कर दी गई तो सभी क्षेत्रों में, कृषि में, उद्योग में, शिक्षा में, चिकित्सा में, सभी क्षेत्रों के लिए समान रूप से योजनाओं का निर्माण किया गया। वैसे देखा जाए तो 1934 में सर एम विश्वेश्वरैया ने अपनी एक प्रसिद्ध पुस्तक प्लान इकोनॉमिक ऑफ इंडिया में पहले से ही इस बात के बारे में उन्होंने अपने विचारों को लिखा था। वो भी ये चाहते थे कि अगर देश का समुचित विकास अब करना है तो कहीं ना कहीं ये सारी जो विकास की प्रक्रिया है उसे योजनाबद्ध ढंग से यानी योजना बनाकर की जानी चाहिए। 1935 में जब भारत के कुछ प्रांत ब्रिटिश सरकार से आज़ाद हो चुके थे तो उसके बाद उन प्रांतों को लेकर सन 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ऐसी ही कुछ योजनाओं को साथ में रखते हुए एक समिति का गठन किया, जिसका नाम था राष्ट्र निर्माण समिति। इसके अध्यक्ष भी पंडित नेहरू ही थे। इन्होंने राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया को गति देने के लिए इस समिति की स्थापना की सन 1938 में। ऐसे ही बहुत सारे कार्य देश के विकास को गति देने के लिए किए जाते रहे, लेकिन फिर द्वितीय विश्व युद्ध की दस्तक और कांग्रेस मंत्रिमंडल में जो मतभेद उत्पन्न हुए, तो देश में कुछ ऐसी स्थिति निर्मित हुई कि ये जो जिस समिति का यहाँ पर गठन किया गया था उसने प्रॉपर जो उसको काम करना था वो नहीं कर पाई और ये समितियां भंग हो गई और वहाँ पर जिन योजनाओं का निर्माण किया गया था वो फलीभूत नहीं हो पाई।
अब जबकि सन 1944 में जनवरी में, जनवरी सन 1944 में कुछ प्रमुख उद्योग घराने जो थे भारत के, उन्होंने मिलकर एक योजना बनाई, जिसे बंबई योजना के नाम से भी जाना जाता है। इसके साथ साथ इन्होंने जो योजना बनाई थी, यहाँ पर इन्होंने दस हजार करोड़ व्यय का प्रावधान अपनी योजना में किया था। अब क्योंकि योजनाओं का एक युग शुरू हो गया था तो और भी बहुत सी योजना बनी, जैसे कि अप्रैल 1944 में एक साम्यवादी नेता एन एन रॉय ने भी ऐसे ही आर्थिक विकास के कुछ प्रक्रियाओं को साथ में लेकर योजनाएँ बनाई। इन्होंने यहाँ पर पंद्रह हजार करोड़ की धनराशि को लेकर, यानी पंद्रह हजार करोड़ रुपए का व्यय कुछ विकास योजनाओं पर किया जाएगा, ये मानकर इन्होंने योजनाएँ तैयार की। एक और योजना 1944 में एक गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित होकर बनाई गई। मन्नारायण अग्रवाल ने इस योजना का निर्माण किया। इसकी जो राशि थी वो लगभग पैंतीस हजार करोड़ की थी। तो क्योंकि हमने देखा कि आर्थिक विकास एक नया रूप ले रहा था, योजनाएँ जो आर्थिक नियोजन था उसकी पूरी प्रक्रिया भारत में दस्तक दे चुकी थी। सभी ने ये जान लिया था कि जो भी विकास किया जाना है वो किसी न किसी योजना के तहत ही किया जाना है। सभी ने बहुत सी योजनाएँ बनाई, लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियाँ निर्मित हुई, कुछ ऐसे कंडीशंस थे जिसके कारण ये जो योजनाएँ बनाई गई ये सब की सब योजनाएँ कागज पर ही धरी रह गई। अब यहाँ पर ये मान लिया गया कि अगर इन सभी योजनाओं को सुचारू रूप से चलाना है, सुचारू क्रियान्वयन करना है और वास्तव में जिस उद्देश्य की पूर्ति के लिए ये योजनाएँ बनाई गई हैं अगर उन उद्देश्यों को पूरा करना है तो किसी न किसी अ, सरकारी उपक्रम के अंतर्गत इनको लिया जाना चाहिए, यानी कि योजना आयोग के गठन की जो आवश्यकता थी वो महसूस की जाने लगी। तो इसको देखते हुए 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया, जिसके जो अध्यक्ष थे वो तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। यहाँ से ही पंचवर्षीय योजनाओं की शुरुआत की गई। जो योजनाएँ बनाई गई, जैसे कि हमने पहले भी देखा कि आर्थिक नियोजन में समय का निश्चित होना, समय का पूर्व निर्धारित होना आवश्यक है। तो यहाँ पर जो योजनाएँ बनाई गई वो प्रत्येक पाँच-पाँच वर्ष के लिए बनाई जाती रही और यही वो समय था जहाँ से, जहाँ से पंचवर्षीय योजनाओं की जो प्रक्रिया थी वो प्रारंभ हुई।
देखा जाए तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को प्रथम पंचवर्षीय योजना का निर्माण किया गया और उसके बाद से हर प्रत्येक पाँच-पाँच साल में इन योजनाओं को फिर आगे बढ़ाया जाता रहा। कुछ छोटी योजनाओं का भी निर्माण किया गया जिनकी समयावधि कम थी, यानी कि तीन-तीन साल के भी कुछ योजनाओं का निर्माण किया गया, एक-एक साल की भी कुछ योजनाओं का निर्माण किया गया। कार्य क्या करना है, उसमें कितनी अवधि लगेगी, इसको देखते हुए भी आ, कुछ छोटी-मोटी योजनाओं का भी निर्माण यहाँ पर किया जाता रहा। लेकिन मुख्य रूप से जो आर्थिक विकास के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जिन कार्यों को किया जाना था, उन सभी कार्यों को पंचवर्षीय योजनाओं के अंतर्गत करने का प्रयास किया गया। तो उन्नीस सौ इक्यावन से प्रारंभ होकर जो पंचवर्षीय योजनाओं का दौर चला, इसके बारे में अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि आज हम जिस स्थिति में हैं, हम
बारहवीं पंचवर्षीय योजना के चौथे वर्ष।
हैं तो आइए देखते हैं कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर अब तक कौन-कौन सी पंचवर्षीय योजनाएँ थी और उनका समय क्या था, उनकी समयावधि क्या थी।
अब तक लागू की गई विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं की समयावधि इस प्रकार है। प्रथम पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से 31 मार्च 1956 तक। दूसरी पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 1956 से 31 मार्च 1961 तक।
तो आपने देखा कि किस प्रकार उन्नीस सौ इक्यावन में योजना आयोग के गठन के साथ-साथ जो पंचवर्षीय योजना प्रारंभ की गई वो सतत रूप से आज तक चल रही है और कुल मिलाकर हमने इसके 50 वर्ष पूरे कर लिए हैं। तो जब आर्थिक नियोजन की कल्पना की गई तो ये भी प्रयास किया गया कि उसके अंतर्गत कुछ ऐसे उद्देश्यों को ध्यान में रखा जाए जिससे ये जो नियोजन है, आर्थिक नियोजन जो किया जाए, उसका जो उद्देश्य हो वो पूर्ण हो सके। तो कौन-कौन से उद्देश्यों की पूर्णता की बात की गई, किन-किन उद्देश्यों को ध्यान में रखकर नियोजन की प्रक्रिया बनाई गई, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम आर्थिक नियोजन का जो उद्देश्य है उसको हम तीन भागों में बांटकर उसका अध्ययन करते हैं। तीन भागों में उसके उद्देश्य रखे गए, जिसमें सबसे पहला है आर्थिक उद्देश्य, सामाजिक उद्देश्य और फिर राजनैतिक उद्देश्य। जब हम आर्थिक उद्देश्यों की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि सबसे पहले यहाँ पर आता है उत्पादन में वृद्धि। यानी कि हमने देखा कि जब देश आजाद हुआ और उस समय जब अर्थव्यवस्था पर एक नजर डाली गई तो देखा गया कि अधिकांश जो औद्योगिक इकाइयां थी, बड़े-बड़े जो उद्योग थे भारत में, वो या तो पूरी तरीके से बंद हो चुके थे या फिर वो बीमार पड़ी हुई इकाइयां थी। तो इन सब कारणों की वजह से उत्पादन कहीं ना कहीं थम सा गया था। तो देश के सामने यहाँ पर सबसे बड़ी चुनौती ये थी कि कैसे भी करके हमको उत्पादन में वृद्धि करना है। तो उत्पादन में वृद्धि करना एक बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्य रखा गया आर्थिक नियोजन का। दूसरी, अगर हम आर्थिक नियोजन के उद्देश्य की बात करें, अगर हम आर्थिक उद्देश्य की बात करें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि साधनों का उचित प्रयोग हो सके इस बात पर भी ज़ोर दिया गया। हुआ क्या कि प्राकृतिक संसाधन तो देश में प्रचुर मात्रा में थे, लेकिन जो अच्छे प्राकृतिक संसाधन, अच्छे खनिज पदार्थ थे, जो अच्छे क्वालिटी का कच्चा माल था, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के दौरान ब्रिटेन भेज दिए जाते थे। भारत में उनका कोई भी उत्पादन नहीं होता था। तो यहाँ पर अब ये चुनौती थी हमारे सामने, देश के सामने ये चुनौती थी कि किस प्रकार उन प्राकृतिक संसाधनों के, उनके भंडारण को खोजा जाए और कैसे उनका समुचित दोहन किया जाए। तो इस उद्देश्य को भी ध्यान में रखा गया। तीसरा इसका महत्वपूर्ण आर्थिक उद्देश्य की हम बात करें तो पूर्ण रोजगार की स्थिति को निर्मित करने का प्रयास किया गया। अब क्योंकि लोगों के जीवन स्तर को सुधारना था, देश की राष्ट्रीय आय में जो कमी हो रही थी वो भी एक बहुत बड़ी समस्या थी। तो कहीं ना कहीं इन सबका जो महत्वपूर्ण कारण था वो था रोजगार। तो ये प्रयास किया गया कि देश की जो जनसंख्या है उनको उसकी क्षमता के अनुसार जो है रोजगार उनको प्रदान किया जा सके, पूर्ण रोजगार की स्थिति वहां पर निर्मित की जा सके। वैसे ही इसका एक उद्देश्य ये भी था कि औद्योगिकरण को बढ़ावा दिया जा सके। जैसे कि पहले भी हमने देखा जो बीमार पड़ी इकाइयां हैं, जो बंद औद्योगिक इकाइयां हैं, उनको सार्वजनिक सहायता देकर, उनको कच्चे माल की उपलब्धता देकर कैसे भी करके उन उद्योगों को स्थापित किया जाए, क्योंकि जब वो उद्योग धंधे स्थापित होंगे तो अपने आप ही एक रोजगार की स्थिति निर्मित होगी, लोगों का जीवन स्तर सुधरेगा। तो यहाँ पर औद्योगिकरण पर भी बल दिया गया। अगले इसके उद्देश्य की बात करें तो हम देखते हैं कि राष्ट्रीय आय में वृद्धि करने का प्रयास किया गया। अब जाहिर सी बात है कि प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि का प्रयास किया जा रहा है तो उसका कहीं ना कहीं संबंध राष्ट्रीय आय से है। तो ये एक महत्वपूर्ण उद्देश्य था इसका। अगर हम सामाजिक उद्देश्यों की बात करें तो जो सबसे मुख्य उद्देश्य था वो था सामाजिक समानता लाना, यानी लोगों में आय के स्तर के अनुरूप होने वाले भेदभाव को कम करना। जो व्यक्ति जिस क्षमता का है, जिसकी जितनी उसकी योग्यता है, उसको उतना रोजगार प्रदान करना ताकि वो अपना एक अच्छा जीवन स्तर निर्धारित कर सके, अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की वो पूर्ति कर सके। वैसे ही दूसरे सामाजिक उद्देश्य के बारे में बात करें तो जैसे कि हमने पहले भी देखा कि प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि करना ताकि उनका जीवन स्तर सुधर सके, जीवन स्तर में उनके विकास हो सके, वृद्धि हो सके। तो यहाँ पर सबसे जो महत्वपूर्ण बात थी वो था प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि करना। वैसे ही हम इसके अगले उद्देश्य की अगर बात करें तो हम देखते हैं कि कम से कम ये प्रयास किया गया कि जो मूलभूत सुविधाएं थी, यानी एक व्यक्ति को जीवन जीने के लिए कम से कम जिन आवश्यकताओं की जरूरत होती है, जिसे जिन्हें हम कहते हैं रोटी, कपड़ा और मकान, ये तीन ऐसी मूलभूत आवश्यकताएं हैं जो कम से कम एक व्यक्ति को जीवन जीने के लिए बहुत आवश्यक हैं। तो ये प्रयास रहा आर्थिक नियोजन में कि कम से कम प्रत्येक व्यक्ति की मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके।
तीसरे अगर हम इसके उद्देश्य की बात करें, यानी कि राजनीतिक जो उद्देश्य है इसकी हम बात करें तो यहाँ पर देखा गया कि प्रत्येक जो राजनीतिक पार्टियाँ होती है या तत्कालीन जो सत्ताधारी होते हैं, उन सबका ये उद्देश्य रहता है कि किसी भी प्रकार से वो जनता की सेवा करके, उनके जीवन स्तर में वृद्धि करके देश के विकास को एक नई दिशा प्रदान करके वो स्वयं को स्थापित कर सके। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी कुछ इस तरह के राजनीतिक उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए आर्थिक नियोजन किया गया।